Deputy CM Brajesh Pathak ji हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। सियासी सरगर्मियां तेज़ हैं, बात करते हैं उनसे। सर, INDIA गठबंधन में यहाँ दो फाड़ हुई, फिर उसके बाद सब बराबर कर लिया आपस में लोगों ने मिलकर, इसको किस तरह से देखते हैं कि चल पाएगा गठबंधन की नहीं चल पाएगा?
देखिए, हमने सीमा जी, हमने पहले ही कहा था ये गठबंधन सत्ता के लोलुप लोगों का है और धरातल पर ये किसी को भी कबूल नहीं होगा और ये इस प्रकार की बातें चुनाव नज़दीक आते आते लगातार संघर्ष बढ़ता रहेगा। भारतीय जनता पार्टी माननीय प्रधानमंत्री जी की गरीब कल्याण योजनाओं को लेकर जन जन में है और लोगों का भरोसा लगातार bjp के प्रति बढ़ रहा है।
एक सवाल ये था, आजम खां जेल ट्रांसफ़र किया गया तो आरोप लगाया कि हमारा इनकाउंटर हो सकता है, बहुत तेज़ से चिल्ला।
हम हर स्थिति में हम कानून के राज को मेंटेन करेंगे और किसी को भी कानून को हाथ में लेने की इजाज़त नहीं है।
मध्य प्रदेश में आप माहौल बना रहे हैं, चुनाव प्रचार करने गए हैं, क्या माहौल है वहाँ? तो बड़े दावे कर रहे हैं कांग्रेस के लोग। सर, एक आखिरी सवाल और ले लीजिए, दशहरा है कल, दुर्गा पूजा है।
मैं, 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 अ, अ, नवदुर्गा के अवसर पर और दशहरा के अवसर पर पूरे प्रदेशवासियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं, बधाइयां देता हूं। और ये बुराई का अंत करने का दिन है, अच्छाई की जीत होगी और सब लोग प्रभु राम के शरण में जाकर के आशीर्वाद प्राप्त करेंगे और देश द्रुत गति से माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी की अगुवाई में तेजी के साथ आगे दुनिया के पैमाने पर बढ़ रहा है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। Brajesh Pathak जी को सुना, उन्होंने तमाम बातें कही और INDIA गठबंधन को बेमेल गठबंधन बताया। कैमरामैन हरिओम के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।